सर बच्चों, आज एक बहुत ही बढ़िया सा टॉपिक मैं लेकर आया हूं आप सभी के लिए, जिसका नाम है Gauss Law. तो Gauss Law का सिंपल स्टेटमेंट ये है कि electric flux निकालने का जो तुमने एक अप्रोच समझा है, डेवलप किया है, जो रियल में एक मैथमेटिकल सेंस होता है electric flux निकालने का, उसका बेसिकली मैं एक तुम्हें एक हैंडी अप्रोच दे रहा हूं। अब मेन सवाल यहाँ पे दो तीन आते हैं। सबसे पहला तो एनक्लोज चार्ज कहां से आ गया, मतलब यहाँ पे एनक्लोज चार्ज का केस है क्या? तो electric flux का जो रियल मीनिंग होता है वो होता है integration E dot D, right? मतलब electric field और छोटे-छोटे डीए वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट करके पूरा integration through out the surface करना है। एक ऐसा इमेजिनरी सरफेस जिसको मैं डेवलप करता हूं और उस सरफेस पे ही मैं electric field का डीए के साथ इंटीग्रल भी निकालता हूं। मतलब उस पॉइंट पे जहां पे मुझे electric field निकालनी है वहां पे मैं इंटीग्रेशन ई डॉट डीए करता हूं और उस सरफेस के अंदर जो चार्ज रहता है उसको कहा जाता है enclose charge. Hello everyone, I welcome all of you to this very amazing platform of Infinity Learn by Sri Chaitanya. Sir बच्चों, आज एक बहुत ही बढ़िया सा टॉपिक मैं लेकर आया हूं आप सभी के लिए, जिसका नाम है Gauss Law. एक ऐसा एलिमेंट्री टॉपिक जिसको बहुत लोग पढ़ते हैं बट शायद कुछ ना कुछ मिसिंग एंड्स रह जाते हैं। तो एक one shot one full fledged session मैंने सोचा क्यों ना एक छोटा सा टॉपिक Gauss Law पे बना दिया जाए, जिससे आपको Gauss Law से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स है, मस्ट do case studies जो होती हैं वो हमें पता होनी चाहिए, ताकि हम Gauss Law को बहुत अच्छी तरीके से अप्लाई कर पाएं। और साथ ही साथ इसमें कुछ बहुत इंपॉर्टेंट से क्वेश्चंस होते हैं जो कि शायद आपके दिमाग में रहते हैं बट आप उन्हें लाते नहीं, अपने आ, किसी से पूछते नहीं हो, तो शायद उन क्वेश्चंस, उन सवालों के जवाब भी आज आपको इस पर्टिकुलर सेशन में मिल जाएंगे। जितने भी लोगों को ये सेशन अच्छा लगे प्लीज सेशन को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसे अमेजिंग वीडियोस आपको मिलते रहें। तो शुरू करते हैं हम Gauss Law से। अब Gauss Law है क्या? तो देखो, Gauss Law बेसिकली एक ऐसा तरीका है जिसके थ्रू आप electric field लाइंस को कैलकुलेट कर सकते हो अलग-अलग स्ट्रक्चर्स के लिए जहां एक सिमेट्री एस्टैब्लिश होती है। अब ये मैंने क्या बोल दिया, तो इसका देखो एप्लीकेशन, आप लोगों ने कभी भी Gauss Law पढ़ा हो, आपने एक स्फीयर के अराउंड, एक सिलेंडर के अराउंड आपने electric field कैलकुलेट की होगी यूजिंग Gauss Law. और अगर नहीं भी की तो टेंशन मत लो, क्योंकि एप्लीकेशन ऑफ Gauss Law जो मैं एक और सेशन में कवर कर दूंगा वहां पे आप लोग ये समझ जाओगे कि Gauss Law को हम कैसे यूज कर सकते हैं हमारी नॉर्मल electric field कैलकुलेशन के लिए, जो कि हमें कैलकुलस के थ्रू बहुत ज्यादा हैवी और हेक्टिक पड़ सकती है। अब वहां पे Gauss Law काफी हेल्प करता है, बट Gauss Law से रिलेटेड सवाल बस वहीं से नहीं आते, Gauss Law से सवाल कुछ अलग-अलग टॉपिक से भी आते हैं। तो इसलिए इस टॉपिक को समझना एक अलग नजरिए से बहुत जरूरी हो जाता है। अब सबसे पहले जानते हैं Gauss Law एक्चुअल में है क्या।
तो Gauss Law का सिंपल स्टेटमेंट ये है कि electric flux निकालने का जो तुमने एक अप्रोच समझा है, डेवलप किया है, जो रियल में एक मैथमेटिकल सेंस होता है electric flux निकालने का, उसका बेसिकली मैं एक तुम्हें एक हैंडी अप्रोच दे रहा हूँ कि जो electric flux रहेगी, जो एक electric flux रहती है, जो तुमने कैलकुलेट किया हुआ है एक electric flux को, that electric flux is actually equal to the enclosed charge divided by epsilon naught. अब मेन सवाल यहाँ पे दो तीन आते हैं। सबसे पहला तो एनक्लोज्ड चार्ज कहाँ से आ गया, मतलब यहाँ पे एनक्लोज्ड चार्ज का केस है क्या? और पहली बात तो आप कौन सा ऐसा सरफेस या ऐसी बाउंड्री ले रहे हो जिसके अंदर आप बोल रहे हो कि इसके अंदर का चार्ज मेरा एनक्लोज चार्ज है? तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट आता है गॉसियन सरफेस का, एक ऐसा इमेजिनरी सरफेस जिसको मैं डेवलप करता हूँ और उस सरफेस पे ही मैं electric field का डीए के साथ इंटीग्रल भी निकालता हूँ। मतलब उस पॉइंट पे जहाँ पे मुझे electric field निकालनी है वहाँ पे मैं इंटीग्रेशन ई डॉट डीए करता हूँ और उस सरफेस के अंदर जो चार्ज रहता है उसको कहा जाता है एनक्लोज चार्ज। जैसे कि आप समझ सकते हो यहाँ पे एक स्फेरिकल चार्ज जो मैंने लिया है वो बेसिकली मेरा एक गॉसियन सरफेस हो गया। This basically now turns out to be my Gaussian surface, और इस गॉसियन सरफेस के अंदर ये जो चार्ज है प्लस क्यू, ये हो जाएगा मेरा एक एनक्लोज्ड चार्ज। अब मुझे throughout the surface E dot D A करना पड़ेगा, जिस जो कि एक मैथमेटिकल तरीका होता है electric flux निकालने का, और वो हो जाएगा Q enclosed upon epsilon naught के बराबर। आगे बढ़े और कुछ इसी से रिलेटेड और बातें जाने तो जो मैं अभी आपको बता रहा था वो बेसिकली कुछ इस तरीके का है कि सपोज करो आपका एक रीजन है जहाँ पे बहुत सारे चार्जेस डिस्ट्रीब्यूटेड है, यहाँ पे आपका Q4, Q5, Q6, Q1, Q2, Q3 ऐसे। अब मुझे इस गॉसियन सरफेस मैंने आड़ा टेढ़ा से एक हैपेजार्ड स्ट्रक्चर बना दिया। सो इस गॉसियन सरफेस से रिलेटेड जो इंटीग्रेशन ई डॉट डी ए होगा, इस हैपेजार्ड स्ट्रक्चर से रिलेटेड जो इंटीग्रल ई डॉट डी ए होगा वो हो जाएगा मेरा Q enclosed upon epsilon naught के बराबर। मतलब कि जो टोटल ई डॉट डी ए होगा इस पर्टिकुलर सरफेस से रिलेटेड जो गॉसियन सरफेस है, that is going to be the enclosed charge divided by epsilon naught. अब मुझे आप ये बताओ एनक्लोज्ड चार्ज क्या है? इस गॉसियन सरफेस के अंदर कौन सा चार्ज आ रहा है? क्या Q1 आ रहा है? बिल्कुल सही। Q2 आ रहा है? बिल्कुल सही। Q3 आ रहा है? बिल्कुल सही। Q5, Q4, Q6 आ रहा है? बिल्कुल नहीं, ये नहीं आ रहे हैं, ये नहीं आ रहे। तो एनक्लोज्ड चार्ज यहाँ पे क्या हो जाएगा? Q1 plus Q2 plus Q3 divided by epsilon naught. ये हो जाएँगे मेरे एनक्लोज्ड चार्जेस, ये हो जाएँगे मेरे एनक्लोज्ड चार्जेस। आई थिंक आपको ये पूरा एनालिसिस मिल चुका है। अब एक और क्वेश्चन मेरे दिमाग में आता है, जैसा कि मैंने आपको बताया ये पूरा का पूरा सेशन आपके ऐसे ऐसे सवालों के जवाब देगा जो कि शायद आपके अंदर हैं और आप उन्हें आंसर नहीं कर पा रहे कि सर आपने एनक्लोज चार्ज को ही क्यों कंसिडर किया, आप क्यों नहीं बाहर वाले चार्जेस है उनको एनक्लोज करते हैं। इसके लिए एक बहुत सिंपल सा स्ट्रक्चर मैंने लिया है। जैसा कि आप एक समझते हो, एक पर्टिकुलर चार्ज ले लिया मैंने, सपोज करते प्लस क्यू चार्ज, और इस प्लस क्यू चार्ज की वजह से आप सभी को पता है electric field लाइन जो होगी वो रेडियली आउटवर्ड डायरेक्शन में निकलेगी।
अब मैं क्या कर रहा हूं, एक गॉसियन सरफेस कैलकुलेट करते हैं। एक गॉसियन सरफेस मैंने सपोज यहां पे बनाया और इसी गॉसियन सरफेस को मैंने थोड़ा शिफ्ट करके यहां पे बनाया। दोनों में एनालिसिस करेंगे कि क्यों मैं बोलता हूं कि एनक्लोज चार्ज ही आपका फ्लक्स कैलकुलेशन में हेल्प करेगा। आओ समझते हैं। अब electric flux का रियल मीनिंग क्या होता है, जरा ये जानने की कोशिश करते हैं। तो electric flux का जो रियल मीनिंग होता है वो होता है integration E dot D, right. मतलब electric field और छोटे-छोटे डीए वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट करके पूरा integration through out the surface करना है। तो यहां पे जरा गौर करो इस पर्टिकुलर चीज को, कौन से किस केस में मैं गौर करने की बात कर रहा हूं आपको, इस पर्टिकुलर केस में, इस पर्टिकुलर केस में और इस पर्टिकुलर केस में। यहां पे आप देखना, क्योंकि ये एक थ्री डायमेंशनल हैपहैजार्ड स्ट्रक्चर है, इसमें जो डीए वेक्टर होगा, जैसे मैं इस पर्टिकुलर एरिया की बात करूं तो यहाँ पे डीए वेक्टर कुछ इस तरीके से बाहर की तरफ होगा। अगर मैं इधर की बात करूं तो यहाँ पे डीए वेक्टर कुछ इस तरीके से होगा। अगर मैं यहां की बात करूंगा तो यहाँ पे डीए वेक्टर कुछ इस तरीके से होगा, और यहां की अगर मैं बात करता हूं तो डीए वेक्टर यहां पे कुछ इस तरीके से होगा। बिल्कुल सही बात, आपने एकदम सही बोला। अगर मैं सेम चीज यहां पे बनाऊं तो यहां पे भी आप देख सकते हो डीए वेक्टर कुछ इस तरीके से होगा, डीए वेक्टर कुछ इस तरीके से होगा, डीए वेक्टर यहां पे कुछ इस तरीके से होगा, डीए वेक्टर यहां पे कुछ इस तरीके से होगा। अब मेन पॉइंट यहां पे जो देखने वाला है वो ये है कि electric field लाइन कहां कहां बन रही है, electric field लाइन कहां कहां बन रही है, तो जरा ध्यान दो। अगर मैं यहां पे बात करता हूं electric field लाइन की, तो electric field का डायरेक्शन कुछ इतना ही है, यानी कि ई और डीए के बीच में, ई और डीए के बीच में एंगल जो है वो अराउंड आप मान सकते हो 0 से 90 के बीच में आ रहा है। मतलब कॉस थीटा अगर मैं करूंगा, डॉट प्रोडक्ट करूंगा तो पॉजिटिव आएगा। सेम चीज यहां पे भी, यहां पे electric field इधर आ रही है, यहां पे electric field इधर आ रही है, यहां पे electric field इधर आ रही है। मतलब मोटा मोटा मैं ये बोल सकता हूं एक एवरेज टर्म में कि यार हर जगह पे मैं जहां भी देखूं, यहां पे देखूं, यहां पे देखूं, यहां पे देखूं या यहां देखूं, electric field लाइन और डीए के बीच में जो एंगल है वो 0 से 90 के बीच में, यानी हर जगह पॉजिटिव आएगी। मतलब यहां कुछ फ्लक्स है और वो फ्लक्स मुझे पता दिया गॉस ने, वो Gauss law enclose charge Q enclose, यानी जितना चार्ज क्यू है उसके बराबर होगा क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट के। अब मैं वही चीज अगर यहां अप्लाई करना चाहूं तो जरा देखो क्या होगा। इस चार्ज की वजह से electric field लाइन निकल रही है तो यहां पे इधर होगी, ठीक है सर, 0 से 90 के बीच में होगी। यहां पे बात करूं तो कुछ इस तरीके की होगी, यहां पे बात करूं तो कुछ इस तरीके की होगी, यहां तो ऑलमोस्ट 90 डिग्री के बराबर हो रहा है। उसके बाद अगर मैं यहां बात करता हूं तो यहां पे electric field लाइन इधर होती है। आप देख सकते हो कि जो एंगल है, जो एंगल है आपका वो अराउंड 180 के बराबर है। अगर मैं यहां बात करता हूं इधर पे, इस पॉइंट पे electric field लाइन इधर है, यहां पे बात करूंगा electric field लाइन इधर, और यहां पे मैं इंडिविजुअली आपको डीए वेक्टर बना के दिखाना चाहता हूं। यहां पे अगर डीए वेक्टर की बात करेंगे तो डीए वेक्टर कुछ इधर आएगा, ये एंगल आप देख सकते हो अराउंड 90 से ज्यादा है। और यहां पे भी अगर मैं बात करूंगा तो यहां पे डीए वेक्टर देख सकते हो आप, एंगल जो बन रहा है डीए और ई के बीच में वो ग्रेटर देन 90 है। मतलब आप इसके इस पर्टिकुलर रीजन पे अगर फोकस करोगे तो आप ये देखोगे कि यहां पे जो फ्लक्स की वैल्यू आ रही है वो नेगेटिव आ रही है, और इस पर्टिकुलर रीजन में जो फ्लक्स की वैल्यू देखोगे वो पॉजिटिव आ रही है। और ओवरऑल कुछ इस तरीके का एडजस्टमेंट है, क्योंकि यहाँ पे electric field का मैग्नीट्यूड ऑब्वियसली इधर से ज्यादा होगा, तो ओवरऑल जो नेट फ्लक्स कैलकुलेट होगा इस थोड़े से रीजन में जो कि इधर लाई कर रहा है, वो इस पॉजिटिव वाले electric flux को कैंसिल कर देगा। तो मेन मुद्दे की बात यहाँ पे ये आती है कि अगर चार्ज बाहर चला जाता है और अगर number of field lines entering is equal to number of field lines exiting हो जाती है, मैं यहाँ पे केस जो बताना चाह रहा हूँ कि incoming, incoming field lines, incoming field lines अगर बराबर हो जाती हैं आउटगोइंग फील्ड लाइंस किसी भी गॉसियन सरफेस के लिए, किसी भी स्ट्रक्चर का, इस स्ट्रक्चर का, उस स्ट्रक्चर का, कैसा भी स्ट्रक्चर हो, तो यहाँ पे एक ही केस समझ में आता है कि नेट फ्लक्स जो होगा that is going to be zero. Net flux शून्य के बराबर होगा। और अगर चार्ज बाहर होता है तो यही सेम चीज होती है। इसीलिए जो नेट फ्लक्स कैलकुलेट होता है वो हमेशा इनसाइड चार्जेस या एनक्लोज चार्जेस की वजह से होता है, बाहर वाले चार्जेस की वजह से नहीं होता। आई सपोज ये जो एक पर्टिकुलर क्वेश्चन है कि क्यों एनक्लोज चार्जेस ही मैटर करते हैं फ्लक्स के कैलकुलेशन में, वो आपको आज आंसर मिल चुका होगा और इसके बाद वो सवाल आपके दिमाग में नहीं चलेगा। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ और कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स, ऐसे केसेस को जानते हैं जो कि काफी ज्यादा पूछे गए हैं पुराने आ, सवालों, मतलब पुराने सालों के सवालों में, NEET में, जेई में। तो वो सारे सवाल फ्लक्स से रिलेटेड हमें जानना बहुत जरूरी है। ये एक पर्टिकुलर चीज आपको ये दिखाने के लिए कि गॉसियन सरफेस का आप कोई भी स्ट्रक्चर ले सकते हो डिपेंडिंग अपॉन आपकी नीड। बेसिकली देखो गॉसियन, Gauss Law हम यूज इसलिए करते हैं, जैसा मैंने आपको बताया, electric field कैलकुलेट करने के लिए, जो कि कैलकुलस से थोड़ा हैवी पड़ जाता है, और साथ ही साथ गॉसियन सरफेस ये हमारी इंडिपेंडेंस है कि हम कोई भी गॉसियन सरफेस ले अपनी सिमेट्री एस्टैब्लिश करने के लिए, क्योंकि सिमेट्री एस्टैब्लिश जैसे लाइन चार्ज के लिए मैं एक सिलेंड्रिकल गॉसियन सरफेस लेता हूं, वहीं एक शीट की बात करूँगा तो मैं, अ, एक, अ, क्यूबॉइडल, अ, गॉसियन सरफेस लूँगा। अगर मैं एक, अ, चार्ज की बात करूँ तो मैं, मैं एक स्फेरिकल, अ, अ, गॉसियन सरफेस लूँगा अगर मैं पॉइंट चार्ज की बात कर रहा हूँ। तो डिपेंडिंग अपॉन सर्कमस्टांसेस मेरी जो सिमेट्री एस्टैब्लिश होगी, जिस हिसाब से मैं आंसर निकालूँगा उस हिसाब से मैं अलग-अलग गॉसियन सरफेस कंसिडर करता हूँ। आगे बढ़ते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट से केसेस देखते हैं जो कि Gauss Law से काफी ज्यादा बार पूछे गए हैं। एक चार्ज क्यूबॉइडल या चार्ज क्यूब वाला जो स्ट्रक्चर है उसके कुछ स्टैंडर्ड चार केसेस हैं जो कि मैं चाहता हूँ आप सभी लोग बड़े ध्यान से समझो। सबसे पहला जो केस है, सबसे पहला जो केस है वो ये वाला केस है कि आपका एक चार्ज रखा रहता है एक क्यूबॉइडल या क्यूब, जो भी आप गॉसियन सरफेस मानना चाहो, ये आपका गॉसियन सरफेस है, ये आपका एक गॉसियन सरफेस है, और इस गॉसियन सरफेस के मिड पॉइंट सेंटर पे आपने एक चार्ज रख दिया प्लस क्यू, ठीक है। दूसरा सिनेरियो ये बनता है कि आपने एक चार्ज रखा कहाँ पे, एक चार्ज रख दिया आपने इसके पर्टिकुलर फेस पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे छह फेसेस होते हैं, तो किसी भी एक फेस पे आपने एक प्लस क्यू चार्ज रख दिया और ये आपका गॉसियन सरफेस है। साथ ही साथ नेक्स्ट केस जो होता है वो ये होता है कि आपने किसी भी एक एज पे, किसी भी एक एज पे आपने प्लस क्यू चार्ज रख दिया, ठीक है। और चौथा केस जो होता है वो होता है आपने किसी भी एक कॉर्नर पे प्लस क्यू चार्ज। तो यहाँ बेसिकली बात होती है चार्ज के शेयरिंग से, कितने क्यूब्स मेरे को चाहिए ताकि पूरा का पूरा चार्ज एनक्लोज्ड हो जाए। उससे आपका फ्लक्स डिसाइड होता है कि इस पर्टिकुलर सरफेस से या गॉसियन सरफेस से जो नेट फ्लक्स रहेगा वो कितना रहेगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा का पूरा प्लस क्यू इस क्यूबॉइडल स्ट्रक्चर के अंदर है, तो इस क्यूबॉइड से रिलेटेड जो फ्लक्स होगा that is just going to be equal to जो भी एनक्लोज चार्ज है क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट के बराबर होगा, ठीक है। अगर मैं वही चीज यहाँ बात करूँ तो यहाँ पे मुझे क्या मैं ये बोल सकता हूँ कि ये पूरा का पूरा चार्ज एनक्लोज हो चुका है? बिल्कुल नहीं। अगर आप देखोगे इस फेस पे ये आधा चार्ज अंदर है, आधा बाहर है। तो अगर मैं एक और क्यूब बना देता हूँ जिसका जो फेस होगा वो इसके साथ चिपका दूँगा तो पूरा का पूरा चार्ज एनक्लोज हो जाएगा। मतलब इस चार्ज को एनक्लोज करने के लिए मुझे दो क्यूब्स चाहिए, दो क्यूबॉइड चाहिए, एक यहाँ पे और एक इसके जस्ट बाजू में यहाँ पे इससे चिपका हुआ। तो यहाँ पे बोल सकता हूँ कि इस चार्ज की वजह से आधा फ्लक्स इससे होगा, आधा फ्लक्स दूसरे से। तो इस सरफेस से, इस सरफेस से जो फ्लक्स एसोसिएट होगा वो हो जाएगा half of Q by epsilon naught, ठीक है। अगर मैं वही चीज यहाँ बात करूँ तो इधर पे आपको अगर चार्ज पूरा का पूरा इंक्लोज करना है तो आपको इन टोटल चाहिए चार, चार, चार क्यूब्स चाहिए। एक इसके सामने आएगा, ये इधर हो जाएँगे तो ये आधा छुप जाएगा और एकदम ऐसा फेस वाला हो जाएगा अगर यहाँ सामने रख दिया। उसके बाद फिर एक ऐसे ही दो और नीचे चाहिए, तो मतलब एक दो तीन चार में टोटल ये पूरा का पूरा, अ, चार्ज आपका एनक्लोज्ड हो जाएगा अगर मैं चार क्यूब्स या चार्ज क्यूबॉइड से इसको भर देता हूँ। तो यहाँ पे जो नेट फ्लक्स रिलेटेड होगा that is going to be one by four times Q by epsilon naught. और अगर मैं इस पर्टिकुलर सिनेरियो की बात करूँ जहाँ पे एक पर्टिकुलर कॉर्नर पे आ चुका है, तो यहाँ पे मुझे टोटल एट क्यूबॉइड्स या क्यूब्स की जरूरत पड़ेगी इस पर्टिकुलर चार्ज को एनक्लोज्ड करवाने के लिए। तो इस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर से अगर मैं फ्लक्स रिलेटेड या एसोसिएटेड बताऊँ that is going to be one by eight Q by epsilon naught. So ये बहुत इंपॉर्टेंट और स्टैंडर्ड से केसेस हैं चार जो कि आपको पता होने चाहिए और इससे रिलेटेड सवाल आए हैं पुराने सालों में, तो you should be very clear with these things. अब इस पर्टिकुलर केस से रिलेटेड एक और एक स्टैंडर्ड सा केस मैं आपके सामने रख रहा हूँ जो कि ये है कि a charge Q is placed at a distance a by two above the center of a horizontal square surface of edge A as shown in figure. Find the flux of the electric field through the square surface. मुझे बताना है इस चार्ज की वजह से इस पर्टिकुलर सरफेस से रिलेटेड फ्लक्स क्या होगा। अब तुम्हारे दिमाग में आना चाहिए कि सर ये कैसा सवाल है, तो देखो सवाल कुछ अलग नहीं है, सवाल एकदम कॉन्सेप्ट से है कि यहाँ इस चार्ज से रिलेटेड electric field लाइन होंगी कुछ इस तरीके से।
राइट। और जो भी electric field लाइन होंगी इस तरीके से, वो electric field लाइन इसके थ्रू पास हो रही होंगी, राइट, और जो पास नहीं हो पा रही होंगी उससे रिलेटेड कोई भी फ्लक्स नहीं होगा। तो मेन केस यही है कि जितनी भी electric field लाइन आप देख रहे हो जो कि इससे पास हो रही हैं, वो ई डॉट डी ए के तहत इससे रिलेटेड एक फ्लक्स करेंगी और उस फ्लक्स की वैल्यू कितनी होगी। दिया हुआ डेटा हमें यह है कि ये एक स्क्वायर शीट है जिसका एज लेंथ ए है और ये जो चार्ज है इसके सेंट्रल पॉइंट से ए बाई टू लेंथ ऊपर रखा हुआ। अब इसको करने का अप्रोच ये रहता है, अगर आपने इस पर्टिकुलर केस को बहुत अच्छे से समझा है तो जरा ध्यान दो कि ये जो पॉइंट रहता है, ये जो भी आपकी, अगर ये क्यूब मान लूं मैं, दिस, इस चीज को अगर मैं क्यूब कंसिडर कर लूं तो इस क्यूब में अगर ये एज लेंथ ए हो जाएगी तो ये ए बाई टू के बराबर होगा। और वही सेम चीज यहाँ पे रेप्लिकेट हो रही है, मतलब कि मैं ये अज्यूम कर सकता हूं कि अगर मेरे पास एक क्यूब है, अगर मेरे पास एक क्यूब है जिसकी एज लेंथ ए है और यहां पर जैसा कि आप देख सकते हो ये मेरा एक पर्टिकुलर क्यूब एस्टैब्लिश हो रहा है जिसकी एज लेंथ मेरी ए के बराबर है, ओके, ये ए के बराबर है। तो यहाँ पे सेंटर से ये ए बाई टू है और पूरे क्यूब से रिलेटेड जो फ्लक्स होता है वो कितना हो जाता है, पूरे क्यूब से रिलेटेड जो फ्लक्स होता है, flux due to entire cube, entire cube कितना हो जाता है, that becomes equal to Q by epsilon naught. Simple सी चीज। अब अगर ये पूरे क्यूब से क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट हो रहा है और ये सारे छह फेसेस, टोटल सिक्स फेसेस हैं इस पर्टिकुलर क्यूब के, और हर एक सिक्स, हर एक फेस के लिए ये सिमेट्रिक है, ये हर एक फेस के लिए सिमेट्रिक है। अगर आप गौर से देखोगे ये हर एक फेस के लिए सिमेट्रिक है, जितनी दूरी पे ये है उतनी दूरी पे ये है, उतनी दूरी पे ये है, उतनी दूरी पे ये है। तो क्योंकि यहाँ सिमेट्री है एक, तो सिमेट्री है तो मैं एक चीज बोल सकता हूं कि यार एक चेहरे किसी भी एक फेस से related flux due to any face, any face that is going to be equal to one by six times Q by epsilon naught. और यही इस सवाल का आंसर भी है। यहाँ पे चीज गौर करने वाली ये है कि ये जो डिस्टेंस है ए बाई टू ही होना चाहिए। अगर ए बाई टू से ज्यादा या कम होता है तो फिर आप सिमेट्री के तहत ये नहीं बोल सकते कि हर एक फेस से जो फ्लक्स रिलेटेड होगा वो बराबर होगा। यहाँ क्योंकि सिमेट्री है, हर फेस के लिए वो सेम दूरी पे रखा गया है, तो इसलिए मैं बोल सकता हूं कि जो नेट फ्लक्स होगा किसी भी एक फेस से that is going to be one by six times the total flux related with the entire cube over here. ठीक है, सो आई थिंक ये एनालिसिस से आपको एक काफी अच्छी अंडरस्टैंडिंग और इंसाइट मिला है फ्लक्स से रिलेटेड, और कुछ स्टैंडर्ड केसेस करने के बाद आपको ये चीज पता चली कि हाँ Gauss Law क्या होता है और Gauss Law से कैसे सवाल आ सकते हैं। Gauss Law यहीं पे खत्म नहीं होता, Gauss Law से रिलेटेड काफी सारे कॉन्सेप्ट्स और सवाल एप्लीकेशन के तौर पे बनते हैं और जिसको हम समझेंगे एक और कॉन्सेप्ट वीडियो में। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा तो इस सेशन को प्लीज लाइक करना और शेयर करना और साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि और भी बहुत अच्छे ऐसे कॉन्सेप्ट वीडियोस आपको मिलते रहें और आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होते रहें। So I will be signing off with this note. Thank you and bye bye.